शो होने वाला है बड़ा जबर्दस्त इसलिए सब्सक्राइब बटन दबा दिजिए और नोडिसिकेशन के घंडिये वजा डालिए ताकि जब भी हम आए आपको फॉरण पता चल जाए फ Folge अचल ऑजरूर सुनना होगा तो सुनने के साथ साथ अब इंगलिष भी सीखी लेते हैं दिन्हींसी ये शुरू करते हैं पहले लाइन है शुर्रा के दिल मेरा गोरिया चली तो अब इसे English में कैसे कहेंगे बताएए अगर किसी गोरिया ने आपका दिल चुरा लिया है चुरा के दिल मेरा गोरिया चली जी हाँ गोरिया यानि बहुत ही सुंदर लड़की तो उसके लिए हमने यूज के है तो गोरिया यानि चुरा के दिल मेरा स्टोलन माई हाट दूसरा लाइन है सुनिये ध्यान से सरह सुनिये गागर किसी ने आपके नेंद को उड़ाया है उड़ा के निल दिया कहां तू चली वेर आई यू गोईंग आफ्टर रॉबिं आफ माई स्लीप पागल हुआ विवाना हुआ तो इसे क्या कहेंगे तो दोस्तो अब पागल के लिए न आप नया वर्ड यूज़ कर सकते हैं इंसेन पागल हुआ दिवाना हुआ आफ बिकम अमाड लवर तो कैसी ये दिल की लगी अब यह लाइन लड़की गा रही है चुरा के दिल तेरा गोरिया चली अब यह लड़की की लाइन है अब गोरिया जा रही है तो वो थोड़ा सा बता रही है तो इसको इंगलिश में कहेंगे अब जब आप इतने सारी मोशन की साथ भरे हुए है तो आपको सच में नहीं पता होगा तो अगर कई बार आपके साथ भी ऐसा होता है कि आपको नहीं पता होता है कि आप कहां चले जा रहे हैं तो आप क्या कहेंगे I'm not sure where I'm going मुझे क्या पता कहां में चली I'm not sure where I'm going ओ मन्जिल मेरी बस तू ही तू You are my only destiny अब ज़र ध्यांस इस लाइन को सुने है मन्जिल मेरी बस तू ही तू ध्यांस इसले सुनने के लिए कहा था कि इतना effective line है कि अगर आप किसी को भी बोलेंगे तो सामने वाला इंसान जरूर इंप्रेस होगा और English में आप बोल सकते हैं You are my only destiny मन्जिल मेरी बस तू ही तू You are my one and only destiny अब अगर आपको किसी को इंप्रेस करना है तो ज्यादा सोची ने You are my only destiny जाए और बोल दीजे Next line है तेरी गली में चली तो इससे English में कहेंगे I am heading in your direction जिब आपको अपनी मन्जिल पता है तो पड़ी कॉमन सी बात है कि किस डिरेक्शन में जाना है तो आपको पता ही होगा तो इससे English में कहेंगे I am heading in your direction और heading इसका मतलब होता है To move in the direction mentioned तो चुरा के दिल मेरा गोरिया चली The gorgeous girl is living after having stolen my heart चुरा के दिल तेरा चली मैं चली बहुत लोग जो experienced होगे उन्हें पता ही होगा तो लड़कियों आप इसे कैसे कहेंगी I am leaving after stealing your heart अब यहाँ पे next para शुरू हो रहा है नई emotion के साथ नशीली नशीली निगाहों ने लूटा अब जिनको लूटा होगा वो काफी अच्छे तरीके से जानते होंगे तो इसका English में जानिये किसे English में कैसे कहेंगे Your seductive eyes have made me fall in love with you अदाओं ने घायल किया The style has assassinated me अदाओं ने यानि style ने घायल किया assassinated me कभी पास गाके, कभी दूर जाके बड़ा दर्द तू ने दिया इस line, यह line जो कह रहा है अगर वो आपके साथ भी हुआ है तो उसका सरदा English भी जानिये किसे English में कैसे कहेंगे You have caused me so much pain by coming closer at times and then living at others बड़ा ही दुख़द line है लिकिन It's okay, English सिखने के लिए चलता है मेरे रूप का, मेरे रंग का Of my beauty of my skin तेरे रूप का, तेरे रंग का Of your beauty of your skin तेरे रूप का, तेरे रंग का चाया है मुझ पे नश्या I am high on the intoxication of your beauty and skin चुर्रा के दिल तेरा गुर्या चली उसे कैसे कहेंगे The sweet girl is departing after stealing your heart मुझे क्या पता, कहा मैं चली So I am not sure where I am going अकेला हूं मैं अभी अकेली है तू भी बड़ी दिलनशी रात है तो दोस्तों इसे कैसे कहेंगे लाइन हिंदी में बड़ी बड़ी है लेकिन इंग्लिश में से बड़े अराम से आप क्या सकते है You are alone, I am alone and it's beautiful night तुझे मैं बता दू, मुझे तू बता दे जलब पे रुकी बात है कई बार ऐसा होता है कि आप नहीं बता पाते जो आप कहना जाते हैं और वो आपके मन में ही रह जाता है तो इसे इंग्लिश में कहने के लिए आप बड़े अराम से कहिए You tell me and I tell you The words we are reluctant to express Deluctant to express यानि जो आप बता नहीं पा रहे हैं जो आप express नहीं कर पा रहे हैं And next ना कोई है डर, ना कोई फिकर So there is no reason to be afraid or worried Okay So ना कोई है डर, ना कोई फिकर तो डर के लिए afraid और फिकर के लिए आपको किसी जिसका ना डर होता है और ना ही किसी जिसका फिकर होता है तो लाइफ ना बड़ी मज़दा लगने लगती है तो भही से इंग्लिश में भी तो बोलना सीखना चाहिए हमें किसे कैसे बोले There is no reason to be afraid or worried And it's becoming more enjoyable चिर्रा के दिल मेरा गुरिया चली The gorgeous girl is living after having stolen my hat Gorgeous girl, यानि सुन्दे लड़ी Stolen, चुराना तील का पास्ट है stolen उडा के निंदिया कहा तू चली Where are you going after robbing me of my sleep Oh manzil मेरी, बस तू ही तू I said that this line is very impressive You are my one and only destiny चिर्रा के दिल मेरा गुरिया चली So the gorgeous girl is living after having बोलिये, stolen my hat Exactly चिर्रा के दिल तेरा चली मैं चली और last line है I'm leaving after stealing your heart Steele का मतलब शुराना So guys, आज आज आपने इस song learning से जो जो words सीखे हैं Comment box में बताना मत भूलिये का क्योंकि जब जब आप comment box में comment करते हैं वो हमारे लिए सबसे ज़्यादा valuable होता है So guys, thank you so much नई episode में नई song के साथ सीखेंगे English तक के लिए thank you so much